तो दोस्तो वॉन्डा विजन सीरीज अब कंप्लीट हो गई है और इसके सभी एपिसोड्स हमारे सामने आ चुके है ये टीवी शो हमारी उमीद से बहुत बैतर साबित हुआ पर कई लोग इसका मजा नहीं उठा पाए क्योंकि ये शो हिंदी में रिलीज नहीं हुआ था और उपर से इसकी स्टोरी बहुत कंफ्यूजिंग है इसलिए आज मैं वॉन्डा विजन सीरीज की पुरी स्टोरी शॉर्ट में एक्स्प्लेन करूँगा तो बिना किसी देरी के आई ये रिखते है वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं यहाँ पर सभी एपिसोड्स को डीटेल में डिसकस नहीं करूँगा बलकि मैं यहाँ पर सिर्फ इंपॉर्टन बातों पर ही फोकस करूँगा और इस सिर्फ की स्टोरी काफी गुमा फिरा के दिखाई गई है लेकिन मैं पूरी स्टोरी को सीधी सीधी ही समझाऊँगा तो यह कहानी है एवेंजर्स एंड गेम के बात की एंड गेम में जो फाइनल बैटल हुआ था उसके ठीक तीन हफते बाद वन्डा मैंग्जिमोफ स्टोर के हैड कोडर में जाती है स्टोर्ड शील्ड की जैसी ही एक और्गनाइजेशन है जो कि दुनिया पर आने वाले खतरों पर नज़र रखती है विजन जो कि इन्फिनिटी वार में मर गया था उसकी डेड बाडी स्टोर के हैड कोडर में रखी हुई थी वन्डा उसकी बाडी लेने के लिए वहाँ जाती है ताकि वो विजन का फ्यूनरल कर सके पर स्टोर के डिरेक्टर टाइलर हेवर्ड उसे विजन की बाडी देने से मना कर देते है फिर वन्डा वेस्ट विजन नाम के एक शहर में जाती है कुछ साल पहले वन्डा और विजन ने ये तैय किया था कि वो दुनों वेस्ट विजन नाम के एक शहर में अपना घार बसाएंगे इसलिए उन्होंने वहाँ पर एक प्लॉट खरीत के रखा था पर जब स्वोर्ड वाले वन्डा को विजन की बॉड़ी देने से मना कर देते है तब वो दुखी होकर वेस्ट व्यू में अपने प्लॉट पर जाती है वन्डा ने अपनी जिन्दगी में बहुत बूरे हालातों का सामना किया था पहले उसके माबाप मारे गए फिर उसका भाई उसके बाद उसका प्यार विजन भी मर गया इस सबसे वो पहले ही बहुत दुखी थी उपर से जब वो विजन का फ्यूनरल भी नहीं कर पाई तो उसके सबर का बांट टूड गया उसके एमोशन्स आउट ओफ कंट्रोल हो गए और उसकी पाउर्स ने भयानक रूप ले लिया और तब वोंडा की बॉडी से इतनी सारी एनर्जी निकली जिससे उस खाली जगा पर एक घर बन गया वो पूरा शहर भी उसके एनर्जी से चेंज हो गया और तो और उसकी शक्ती से एक नए विजन का जन्म हो गया वोंडा ने अपनी पाउर्स से पूरे वेस्ट व्यू शहर की रियालिटी ही बदल दी और उसे अपने हिसाब से ढाल लिया वोंडा को बच्मन में सिटकॉम्स यानी कॉमेडी सीरियल देखना बहुत पसंद था इसलिए उसने अपनी इस रियालिटी को पुराने सिटकॉम के स्टाइल में बनाया था और यहां जो विजन मौझूद था उसे अपनी बीती जिन्दगी के बारे में कुछ भी नहीं मालूम था वो बस वॉंडा को जानता था और उसे प्यार करता था फिर वॉंडा और विजन की शादी हो जाती है और वो दोनों एक हैप्पी मैरीड लाइफ जीने लगते है वॉंडा ने जब वेस्ट यूप पर अपनी पावर यूज करी तो बाहर की दुनिया से वो शहर और उसके लोग कहीं गायब हो गए इसलिए इस मैटर को सॉल्प करने के लिए FBI एजेंट जीमी वू को बुलाया जाता है पर जीमी वू के लिए भी ये मैटर बहुत कॉंपलेक्स था इसलिए वो सोट के लोगों से मरद मांगता है फिर स्वोर्ट के डारेक्टर मॉनिका रेंब्यू को इस काम के लिए भेशते है मॉनिका रेंब्यू, मारिया रेंब्यू की बेटी है जिसे हमने कैप्टन मारॉल मुई में देखा था मारिया अब मर चुकी है और मॉनिका अब स्वोर्ट की एजन्ट बन चुकी है मौनिका जीमी वू के मरत करने के लिए West View में जाती है वहाँ वो दोनों देखते है कि उस शहर के बाहर एक अजीब सी energy field है जब मौनिका उस energy field के पास जाती है तो वो उसके अंदर खीच ली जाती है फिर जीमी वू इस बारे में Sword को बताता है और तब स्वोर्ट के लोग Westview शहर के बाहर घेराबंदी कर लेते हैं और वो इस मामले की जाच करने के लिए कई सारे साइंटिस्ट को बुलाते हैं जिन में से एक थी डार्सी लिवस जिसे हम थोर की मुवीज में देख चुकी है डार्सी अब एक एस्ट्रो फिजिसिस बन चुकी है वो यहाँ आकर जब थोड़ी इन्वेस्टिकेशन करती है तो उसे एक अजीब से सिगनल का पता चलता है जो कि Westview शहर से आ रहा था डार्सी उस सिगनल को चेक करती है तो उसे पता चलता है कि वो एक ब्राटकास्ट सिगनल है जिससे वॉन्डा विजन नाम का एक टीवी शो टेलीकास्ट हो रहा था उस शो में जब मॉनिका दिखाई देती है तो स्वोड के लोग समझ जाते है कि वो एक लाइव टेलीकास्ट है और उस एनरजी फील्ड के अंदर मौझूद लोग उस शो के करेक्टर बन गए है जिसमें वेस्ट विउज शेहर के सभी लोग शामिल थे स्वोड, एफबियाई और सभी साइंटिस्ट मिल कर ये समझने की कोशिश करते है कि वहाँ हो क्या रहा है उदर वॉन्डा की वो रियालिटी पुराने सिटकॉम से नए सिटकॉम में बदलती जा रही थी और अब वहाँ सब कुछ कलरफुल बन गया था कभी-कभी वॉन्डा की अपनी रियालिटी पर से पकर छूटने लगती थी और वहाँ थोड़ी गडबर होने लगती थी पर वॉन्डा उसे ठीक कर देती थी और वो किसी को भी अपनी इस दुनिया में इंटरफेर नहीं करने देती फिर एक दिन मॉनिका गलती से वॉन्डा की सामने कुछ ऐसा बोल देती है जिससे वॉन्डा ये समझ जाती है कि मॉनिका स्वोड की एक एजेंट है और वो उसके लिए खतरा साबित हो सकती है इसलिए वो मॉनिका को वेस्ट व्यू से बहार निकाल देती है फिर मॉनिका स्वोड के लोगों को ये बताती है कि इस पूरे खेल के पीछे वॉन्डा का हाथ है इसलिए स्वोड का डारेक्टर हेवर्ड वॉन्डा को एक आतंगमादी बोलके उसे मानने का फैसला करता है पर मॉनिका इस बात का विरोध करती है इसलिए वो उन तीनों को वहाँ से निकाल देता है जिसकी वज़ा से उन्हें हेवर्ड पर शक होता है कि वो कोई गलत काम कर रहा है और वो तीनों उस पर नज़र रखने लगते है उदर वेस्ट व्यू के अंदर वॉन्डा दो जुड़ोवा बच्चों की मा बन चुकी थी उसके बच्चों में भी मैजिकल पाउर्स थी इसीरे वो काफी जल्दी बड़े हो जाते है वॉन्डा की जिंदगी अब लगबग परफेक्ट बन चुकी थी पर फिर भी विजन इससे खुश नहीं था उसे अपनी जिंदगी काफी अजीब लग रही थी क्योंकि वहाँ कभी भी कुछ भी हो रहा था विजन को अपने वजूद पर ही शक होने लगा था पर वॉन्डा बार बार उसका ध्यान भढ़का रही थी फिर एक दिन विजन सच का पता लगाने के लिए वेस्ट व्यूद शेहर की बॉर्डर पर पहुँच जाता है और वो उस एनरजी फील्ड से बहार निकलने की कोशिश करता है पर वो जैसी ही वहाँ से बहार आता है तो उसकी बॉड़ी टूट कर बिखरने लगती है ये विजन वॉर्डा की बनाई हुई उस रियालिटी में ही जिन्दा रह सकता था इसलिए वो वहाँ से बहार आने पर मौत की कगार पर पहुच जाता है उदर वॉर्डा को जैसी ही ये पता चलता है कि विजन वेस्ट व्यू के बाहर चला गया है और वो मरने वाला है तो वो अपनी रियालिटी की बाउंडरी को बढ़ा देती है उससे विजन बच जाता है पर इसके साथ ही स्वोर्ड के कई मेंबर्स भी वेस्ट व्यू के अंदर आ जाते है और वो वांडा की सिटकॉम का हिस्सा बन जाते है डार्सी भी वेस्ट व्यू के अंदर आ गई थी विजन को ये समझ में आ गया था कि डार्सी उसकी मरत कर सकती है इसलिए वो अपनी पावर से डार्सी को वांडा के काबू से बाहर कर देता है और वो उससे काफी सवाल जाब करता है डार्सी विजन को उसकी पुरानी जिंदगी के बारे में बताती है कि वो कैसे बना, उसने क्या क्या किया और वो कैसे मरा दूसरी तरफ मॉनिका है फैसला करती है कि वो दुबारा वेस्ट व्यू के अंदर जाएंगी ताकि वो वोन्डा को समझा सके और उसे डायरेक्टर हेवर्ट से सावधान कर सके मॉनिका इसके पहले जब उस एनरजी फील्ड के अंदर गई थी और जब वो उसमें से बाहर निकली थी तो उसकी बौडी में कुछ चेंजेस आ गए थे और जब वो तीसरी बार उसके अंदर जाती है तो उसके पास सूपर पाउस आ जाती है फिर मॉनिका वॉन्डा के पास पहुशती है तो वॉन्डा उस पे बहुत गुसा होती है मॉनिका उसे समझाने की कोशिश कर रही थी लेकिन Wanda की पडोसी Agnes उसे मौनिका से दूर लेकर चली जाती है और फिर हमें Agnes की असलियत पता चलती है Agnes जो की Westview में Wanda की पडोसी थी और वो हमेशा Wanda का बहुत खयाल रखती थी वो असल में एक Witch यानी चुडैल थी उसका असली नाम था Agatha Harkness अगाथा सेलम की रहने वाली एक Witch थी जो की Dark Magic का यूज़ करती थी उसके इस काले जादू के इस्तमाल की बज़ा से उसके कबिले वालों ने उसे मौत की सदा सुनाई मंगर Agatha ने उन सब की Power एब्जॉप करके उन्हें ही मार दिया और तब से लेकर आज तक वो हर Powerful Magician की Powers एब्जॉप कर रही है जब Wanda ने West View में अपना जादू चलाया तो Agatha को दूर से ही उसकी Powers की भनक लग गई इसलिए वो West View में आप पहुची वहाँ Agatha ने देखा कि Wanda ने अपनी Power से पुरे शहर और उसके लोगों का रंग रूप बदल दिया है वो Wanda की इस बे मिसाल शक्ती का राज जानना चाती थी इसलिए वो उस पर नजार रख रही थी यहाँ तक कि उसने West View के एक लड़के को Wanda का नकली भाई बना कर उसके पास भेजा था ताकि वो उससे सच जान सके पर जब अगाता की कोई चाल काम्याब नहीं हुई तो उसे खुद Wanda की सामने आना पड़ा पर Wanda को खुद अपनी शक्तियों की बारे में ज़ादा कुछ पता नहीं था इसलिए अगाता उसे उसकी आतीत में लेकर जाती है जिससे अगाता को यह पता चलता है कि Wanda एक विच है और इसके पास बच्पन से ही मैजिकल पाउर से और जब हाइडर ने उसको पर माइंड स्टोन से एक्स्पेरिमेंट किया तो उसकी शक्तिया कई गुना बढ़ गई और वो बन गई स्कारलेट विच यानि सबसे पाउर्फुल बिच जिसकी मैजिकल पाउर्स बेहत खतरनाक है और वो कुछ भी बना और मिटा सकती है अगाता Wanda की शक्तिया हासिल करना चाती थी दूसरी तरफ हमें स्वोर्ट की डिरेक्टर हेवर्ड का प्लैन पदा चलता है हेवर्ड असल में विजन को वापस जिन्दा करके उसे एक हतियार बनाना चाता था उसने उसे ठीक करने की हर कोशिच कर ली थी मगर बिना माइंड स्टोन के विजन जिन्दा नहीं हो पाया फिर बाद में जब Wanda ने वेस्ट व्यू का खेल शुरू किया तो हेवर्ड को एक मौका मिल गया उसने जब Wanda को मानने के लिए वेस्ट व्यू के अंदर एक ड्रोन भेजा और Wanda ने उस ड्रोन पर अपनी पावर इस्तमाल करके उसे बाहर फेग दिया तो हेवर्ड का काम हो गया उस ड्रोन के अपर Wanda की एनरजी मौझूद थी जब विजन की बाड़ी को असेंबल करके उसे Wanda की एनरजी से चार्ज किया गया तो वो चालू हो गया मगर अब वो पहले जैसा एमोशनल नहीं था वो बस एक रोबोट था हेवर्ड उस विजन की पुरानी मेमोरीज डिलेट करके उसे Wanda और Westview वाले विजन को माने के लिए प्रोग्राम कर देता है फिर ये नया White Vision Westview के अंदर जाता है वहाँ अगाथा और Wanda की लड़ाई चल रही थी White Vision वहाँ पहुच कर Wanda को मानने लगता है लेगिन तबी दूसरा विजन वहाँ आकर Wanda को बचा लेता है फिर एक तरफ अगाथा और Wanda का मुकाबला होता है और दूसरी तरफ विजन वर्सेज वाइट विजन का Wanda अगाथा से बहुत पाउरफुल थी पर उसके पास ज़ादा experience नहीं था इसलिए अगाथा उस पे भारी पढ़ रही थी और वो उसकी powers एब्जॉप करती जा रही थी फिर अगाथा West View के सभी लोगों पर से Wanda का कंट्रोल हटा देती है फिर वो सभी लोग Wanda पर बहुत गुसा होते है क्योंकि उसने उन्हें कई दिनों से काबू करके रखा था इसलिए Wanda कुछ देर के लिए अपनी energy field ओपन करती है ताकि वो लोग वहाँ से बहार निकल सके पर इस मौके का फाइदा उठा कर हेवर्ड अपनी आर्मी लेकर West View के अंदर घुच जाता है और वो सब पे हमला करने लगता है पर Wanda के बच्चे और मौनिका हेवर्ड के आर्मी को समाल लेते है उधर अगाथा Wanda को ये बोलती है कि अगर वो उसे अपनी शक्तिया दे दे तो वो West View को बिल्कुल परफेक्ट बना कर वहां से चली जाएंगी ताकि Wanda और उसकी फैमिली खुशी से वहां रह सके पर Wanda को ये मालूम था कि अगाथा जूड बोल रही है इसलिए वो उसे अपनी शक्तिया देने का नाटक करती है और वो उसे अपने एक जाल में फसा देती है जिससे अगाथा अपनी पाउर्स यूज नहीं कर पाती फिर Wanda अगाथा की ही सारी पाउर्स एब्जॉब कर लेती है और तब वो पूरी तरह से बन जाती है Scarlet Witch Wanda अगाथा को मारती नहीं बलकि वो उसे Agnes का रूप देकर Westview में कैद कर देती है ताकि अगर कभी उसे अगाथा की जरूद पड़े तो वो वहाँ आकर उसकी मदद ले सके दूसरी तरफ विजन White Vision को ये एसास दिलाता है कि वो खुद असली विजन है मतलब अगर वो अपनी प्रोग्रामिंग को फॉलो करेगा तो उसे खुद को ही माना पड़ेगा फिर विजन White Vision की सारी Memories को Restore कर देता है और White Vision वहाँ से चला जाता है फिर Wanda ये फैसला करती है कि वो अपनी खुशी के लिए पूरे शहर की बली नहीं चड़ाएगी और वो West View पर से अपना Magic हटाना शुरू कर देती है फिर Wanda अपनी फैमिली की साथ अपने घर जाती है और वो सबसे आखरे बार मिलकर उनसे विदा लेती है फिर Wanda का Magic हटते ही उसका घर और परिवार सब गायब हो जाते है फिर Wanda मौनिका को अलविदा कहे कर सबसे बहुत दूर चली जाती है ताकि वो अपनी नई शक्तियों का इस्तेमाल करना सीख सके आखरी एपिसोड के मिट क्रेडिट सीन में स्वोड की डिरेक्टर हेवर्ट को अरेस्ट कर लिया जाता है और मौनिका से मिलने के लिए एक स्क्रल वहाँ आता है जिसे उसकी मौम की पुराने दोस्त ने वहाँ भेज़ा था जोकि मौनिका से स्पेस में मिलना चाहता था शायद यहां निक फ्यूरी की बात हो रही है निक फ्यूरी को हमने आखरी बार Spider-Man Far From Home के end में एक स्पेस्शिप में स्क्रल्स के साथ देखा था शायद Nick Fury मौनिका को किसी मिशन के लिए स्पेस में बुला रहा है Post-Credit Scene में हमें Wanda दिखाई देती है जो कि किसी अंजान जगा पहाडों में अकेली रह रही थी आगे हमें दिखता है कि Wanda अपने एस्टरल फॉर्म में एक बुग पढ़ रही है ये बुग है Dark Hold जो कि एक Dark Magic की बुग है और वो पहले अगाता के पास थी पर Wanda ने उसकी शक्तियों के साथ उससे ये बुग भी ले ली थी और अब Wanda इस बुग से Dark Magic सीख रही है यहां उसे अपने दोनों बच्चों की आवास सुनाई देती है जो कि उसे मदद के लिए पुकार रहे थे शायद Wanda Dark Magic का इस्तमाल करके अपने बच्चों को वापस लाना चाह रही है तो दोस्तों ये थी Wanda Vision सीरीज की पूरी स्टोरी अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी हो तो इसी लाइक और शेयर जरू करिए और ऐसी इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए सब्स्राइब कीज़े हमारा चैनल और इस बेल को दबाईए ताकि आपको हमारी वीडियो सही टाइम पर मिल सके